Hello guys, welcome back Drx Rabbani YouTube channel. Guys, आज जो मैं बात करूंगा, अगर किसी पेशेंट को dengue हो जाता है या किसी पर्सन को dengue हो गया है, क्या उसमें antibiotic को दे सकते हैं या नहीं? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जो गाँवों में डॉक्टर होते हैं उनको भी नहीं पता होता है कि dengue में antibiotic को देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। मैं वैलिड रीजन के साथ बताऊंगा कि dengue अगर हुआ तो उसमें antibiotic क्यों नहीं देना चाहिए। तो इसलिए video को लास्ट से देखिए, लास्ट देंगे तो आपको पूरी बात अच्छे से समझ में आ जाएगी। चलेगा बिना देरी के शुरू करते हैं video. गाइस, आज जो हम बात कर रहे हैं, अगर किसी को dengue हो गया, dengue बुखार होता है, वायरल इन्फेक्शन होता है, अगर हो गया तो उसमें antibiotic को देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। तो मैं आपको बताऊंगा, अगर किसी को dengue हो जाता है तो उसमें antibiotic नहीं दी जाती है। अब इसका कारण जानते हैं antibiotic क्यों नहीं दी जाती है। सबसे पहला ये समझते हैं dengue के बारे में। dengue का एक वायरल डिजीज़ होती है, यानी वायरस से होने वाली बीमारी होती है। तो अगर वायरल इन्फेक्शन हुआ है तो उसको ठीक करने के लिए antiviral मेडिसिन ही दी जाती है। antiviral मेडिसिन देंगे तभी वायरस को ठीक करेगा। और dengue virus से होने वाली बीमारी होती है। antibiotic की अगर हम बात करें, antibiotic जितनी भी होती है, चाहे आपकी अमोक्सिसिलिन हो, क्लोक्सासिलिन हो, या फिर आपकी सेफोरोक्सिम हो, सेफोडॉक्सिम हो, गुडसेफ हो, महासेफ हो, कोई भी antibiotic अगर है तो antibiotic जो बैक्टीरिया पर काम करती है, यानी बैक्टीरिया इन्फेक्शन हुआ है तो उस पर काम करेगी। जैसे कि टाइफाइड, टाइफाइड अगर होता है तो वो बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी होती है, तो उसमें जो तुम्हारी antibiotic काम करेगा, जबकि यही antibiotic जो बैक्टीरिया पर काम करती है, यानी बैक्टीरिया को किल करेगी, जो कि बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी होती है। और जबकि अगर देखें dengue जो वायरस से होने वाली बीमारी है, इसलिए अगर आप dengue virus में या dengue में antibiotic मेडिसिन देंगे तो उस पर काम नहीं करेगा, क्योंकि वायरस जो होता है उस पर antibiotic काम नहीं करती है। antibiotic जो काम करती है सिर्फ बैक्टीरिया पर काम करेगी, यानी अगर बैक्टीरियल डिजीज़ होगी तभी आपका antibiotic काम करेगा। इसीलिए अगर dengue में antibiotic को देते हो उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। और अगर ज़्यादा antibiotic आप देते हैं dengue वायरल में तो उसमें प्लेटलेट भी डाउन हो जाती हैं, कई केसेस में ऐसा देखा गया है। इसलिए अगर dengue वायरल अगर हुआ है तो उसमें antibiotic को नहीं देना चाहिए, उसमें antibiotic का कोई रोल नहीं है। अगर हाँ आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, जैसे टाइफी इन्फेक्शन है, साल्मोनेला टाइफी है, किसी भी तरह का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो उसमें antibiotic काम करेगा। तो इसलिए बहुत सारे डॉक्टरों को ये पता नहीं होता है कि antibiotic जो होती है वो बैक्टीरिया पर काम करती हैं, और जबकि अगर वायरस से होने वाली बीमारी है तो antiviral मेडिसिन देनी पड़ेगी। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल जैसे हर्पीज़ है, हर्पीज़ जो हर्पीज़ सिम्प्लेक्स वायरस की वजह से होता है, तो उस पर जो हर्पीज़ सिम्प्लेक्स वायरस को ख़त्म करने वाली antiviral मेडिसिन दी जाती है, न कि उसमें बैक्टीरिया मेडिसिन से आप उसको कभी क्योर नहीं कर पाएंगे। इसी तरह antibiotic का भी इस्तेमाल होता है, अगर बैक्टीरिया से डिजीज़ हो रही है तो उसमें antibiotic को दिया जाता है। तो ये गाइस मैंने बताया कि dengue अगर होता है तो उसमें antibiotic को नहीं दिया जाता है। तो होप सब गाइस आपको पूरा समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया तो प्लीज़ video को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही नए video के साथ मिलेंगे हम अगली video में।